इस बुक में कुल दस प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं, जिनका हम बारी बारी से रिवीजन करने वाले हैं। प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस सेट एक का रिवीजन हो चुका है। आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर दो का रिवीजन करने वाले हैं। अगर और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे आने वाली वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सी दशा संयुक्त परिवार में होने वाले परिवर्तन को स्पष्ट नहीं करती है? ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सदस्यों के बीच कोई स्पष्ट श्रम विभाजन न होना संयुक्त परिवार में होने वाले परिवर्तन की दशा को स्पष्ट नहीं करती है। दूसरा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी विशेषता संस्कृति की विशेषता है? आपका सही जवाब हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी विशेषताएं संस्कृति की विशेषता हैं। जैसे संस्कृति सीखी जाती है, संस्कृति में अनुकूलन करने की क्षमता होती है, संस्कृति अधिवैयक्तिक एवं अधिसायवी होती है। अगला क्वेश्चन, असत्य कथन का चुनाव कीजिए। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अनुसंधान एवं सिद्धांत एक दूसरे के विपरीत अवधारणाएं हैं, यह असत्य कथन है। वैयक्तिक अध्ययन पद्धति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? आपका सही जवाब हो जाएगा बी, वैयक्तिक अध्ययन का उद्देश्य किसी सामाजिक इकाई का सर्वांगीण अध्ययन करना होता है, यह सत्य कथन है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण विकास विभाग एवं भूमि संसाधन विभाग को मिलाकर किस मंत्रालय का गठन किया गया है? आपका सही जवाब हो जाएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय, ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, इसका गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत सभी आवासहीन गृह स्वामियों और कच्चे तथा जीर्ण शीर्ष घरों में रहने वाले लोगों को बुनियादी सुविधाओं के साथ कब तक पक्का घर उपलब्ध कराना है? ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, वर्ष 2022 तक सभी को पक्के घर उपलब्ध कराना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का उद्देश्य है? आपका सही जवाब हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी जो हैं वो ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का उद्देश्य हैं। संचारी व असंचारी रोगों की रोकथाम करना और मातृत्व मृत्यु दर में कमी लाना और जनसंख्या नियंत्रण करना, यह सभी ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन, जननी सुरक्षा योजना के तहत सरकारी अस्पतालों या संस्थान में प्रसव कराने पर कितना रुपया गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिलाओं को प्रदान किया जाता है?
आपका सही जवाब हो जाएगा सी, चौदह सौ रुपये प्रदान किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचायत समिति के सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। आपका सही जवाब हो जाएगा प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुने जाते हैं पंचायत समिति के सदस्य। अगला क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019-20 में मनरेगा के तहत रोजगार पाने वाली महिलाओं की भागीदारी कितनी रही है? आपका सही जवाब हो जाएगा डी, चौवन प्रतिशत से अधिक महिलाओं की भागीदारी रही है। अगला क्वेश्चन, ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने हेतु निम्न में से कौन कार्य कर रहा है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी जो हैं संस्थाएं कार्य कर रही हैं ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए। अगला क्वेश्चन, कृषि एवं उद्योगों के मध्य अग्रगामी संबंध का आशय होता है। आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, कृषि द्वारा उद्योगों को आगत उपलब्ध कराना, ये कृषि एवं उद्योगों के मध्य अग्रगामी संबंध का आशय होता है। अगला क्वेश्चन, स्वर्ण फाइबर क्रांति का संबंध किस फसल के उत्पादन से है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, जूट के उत्पादन से स्वर्ण फाइबर क्रांति का संबंध है। अगला क्वेश्चन, भूधारण प्रणाली की रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत भारत में किसने की थी? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन, ग्राम भूदान आंदोलन किस राज्य में चलाया गया था? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, तेलंगाना राज्य में ग्राम भूदान आंदोलन चलाया गया था। विभिन्न परिस्थितियों में नाप लेने में सबसे कम त्रुटि किसमें होती है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, इनवार फीता से माप लेने में सबसे कम त्रुटि होती है विभिन्न परिस्थितियों में। निम्नलिखित में से कौन सी भू क्षेत्रफल मापन की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, हेक्टेयर जो है वो अंतर्राष्ट्रीय भूमापन क्षेत्रफल की इकाई है।
अगला क्वेश्चन, पटवारी के कार्यों का सामान्य निरीक्षण अधिकारी होता है। आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, गिरदावर कानूनगो। गिरदावर कानूनगो की जो पोस्ट होती है वो पटवारी से ऊपर होती है। अगला क्वेश्चन, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, उड़द की फसल उगाई जाती है। यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो की PDF आप लोग डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। निम्न में से किस वर्ष उत्तर प्रदेश में कृषि उद्योग एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन विभाग की स्थापना की गई थी? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, 1999 में उत्तर प्रदेश में कृषि उद्योग एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन विभाग की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन, मछुआरा आवास योजना के तहत प्रति व्यक्ति आवास कितनी राशि की सहायता दी जाती है? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, पचहत्तर हजार रुपये की आवास राशि की सहायता प्रदान की जाती है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसान रथ योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, वर्ष 2010 से 11 में शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक पंजीकृत कारखाने उपस्थित हैं? उपस्थित हैं या स्थित हैं? आपका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा option number B, Gautam Buddh Nagar में जो है वो सर्वाधिक मात्रा में पंजीकृत कारखाने स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है या प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की गई थी? आपका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इलाहाबाद में उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विद्यालय की विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। आपके कितने प्रश्न सही हुए हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।